Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. तो आज की जो वीडियो है वो वीडियो है 50 क्वेश्चंस का एमसीक्यू टेस्ट के साथ बिहार दरोगा एसआई मेंस के लिए, बिहार सचिवालय के लिए और साथ ही साथ बीपीएससी और CDPO के लिए भी। तो चलिए लगाते हैं आज के सेट को। क्वेश्चन है पहला कि हरित क्रांति के जनक डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग को किस वर्ष शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? आंसर है ऑप्शन सी 1970 में। हरित क्रांति के सकारात्मक प्रभाव के कारण डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग को 1970 में विश्व शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत करने का श्रेय एम एस स्वामीनाथन को दिया जाता है। निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम ब्रह्मगिरी पहाड़ी से है? आंसर है ऑप्शन ए कावेरी नदी का। कावेरी नदी ब्रह्मगिरी पहाड़ी कर्नाटक से निकलती है और यह बंगाल की खाड़ी में गिरती है। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या वन किस नदी पर स्थित है? आंसर है ऑप्शन सी गंगा नदी पर। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या वन गंगा नदी पर स्थित है जो इलाहाबाद से हल्दिया तक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? आंसर है ऑप्शन ए। दिया गया है कि नाथुला दर्रा जो है ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, तो गलत है क्योंकि नाथुला दर्रा ये सिक्किम में स्थित है। बाकी के ऑप्शन सही हैं। लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में, रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में और पालघाट दर्रा ये केरल में अवस्थित है। निम्नलिखित में से किसकी नाटक देवी चंद्रगुप्तम है? आंसर है ऑप्शन बी विशाख दत्त का। विशाख दत्त के नाटक देवी चंद्रगुप्तम में गुप्त शासक रामगुप्त एवं चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में जानकारी मिलती है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म कब हुआ था? आंसर है ऑप्शन डी अठारह सौ चौरासी में। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी में हुआ था और मृत्यु जो है 28 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सी कला की शैली उत्तर भारत में हिमालय से विंध्य प्रदेश के भूभाग में विकसित हुई थी? आंसर है ऑप्शन ए नागर शैली। पूर्वोत्तर परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? आंसर है ऑप्शन सी केंद्रीय गृह मंत्री। पादप किस प्रकार से ग्लूकोज निर्मित करते हैं? आंसर है ऑप्शन बी प्रकाश संश्लेषण से। निम्नलिखित में से कौन सा जीवित जीव लिटमस देता है?
आंसर है ऑप्शन सी लाइकेन। आइसोहेलाइन किसको जोड़ने वाली रेखाएं हैं? आंसर है ऑप्शन डी समान लवणता वाले रेखाओं को। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित अनुच्छेद हैं। आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद छियासठ। दिसंबर 2021 में निम्नलिखित में से कौन एंजेला मार्केल के बाद जर्मनी की चांस जर्मनी का चांसलर बना? आंसर है इसका option A Olaf Scholz. Pinaka और स्मर्च किसे निर्दिष्ट करते हैं? आंसर है ऑप्शन सी रॉकेट प्रमोचक प्रणालियां को। Pinaka multiple launch rocket system को डीआरडीओ द्वारा स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित किया गया है। ग्रीन हाउस गैसों में सर्वाधिक भूमंडलीय तापन में वृद्धि हेतु प्रभावी गैस है। आंसर है ऑप्शन बी कार्बन डाइऑक्साइड। शोम्पेन जनजाति कहाँ पाया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी अंडमान निकोबार में। डे, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान किस राज्य में स्थित है? आंसर है ऑप्शन बी हरियाणा में। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा में स्थित है तथा राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड आनंद गुजरात में स्थित है। हंसा परीक्षण किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? आंसर है ऑप्शन सी दूध की मिलावट का पता लगाने हेतु। हंसा परीक्षण राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान द्वारा तैयार जो है किया गया एक ऐसा परीक्षण है जो डेयरी उद्योग के लिए उपयोगी है। हंसा परीक्षण का उपयोग करके दूध में उपस्थित अशुद्धियों या अपमिश्रण की उपस्थिति का पता लगाया जाता है। डाइजेस्ट एंजाइम का स्रोत है। आंसर है इसका ऑप्शन ए लार ग्रंथि। एस्पिरिन एक दर्द निवारक औषधि है जिसको प्राकृतिक रूप से प्राप्त किया जा सकता है। आंसर है ऑप्शन बी विलो के वृक्ष से। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन है। आंसर है ऑप्शन बी थोरियम। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता निम्नलिखित में से कौन थे?
आंसर है ऑप्शन ए मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली। निम्नलिखित में से किस आंदोलन में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई? आंसर है ऑप्शन सी बारदोली सत्याग्रह में। बारदोली सत्याग्रह एक किसान आंदोलन था जिसका नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल कर रहे थे। यह 1928 में हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सी घटना फरवरी 2022 में 100 साल पूरा किया? आंसर है ऑप्शन बी चौरी चौरा कांड। चौरी चौरा कांड 4 फरवरी 1922 को घटित हुआ था और ये 4 फरवरी 2022 को 100 वर्ष पूरा हुआ। Poverty and un British rule in India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर है ऑप्शन डी दादा भाई नौरोजी। घोड़े दागने की प्रथा को सर्वप्रथम किसने प्रारंभ किया था? आंसर है ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने सर्वप्रथम घोड़े दागने की प्रथा प्रारंभ की। ऐसा इसलिए करते थे क्योंकि सैनिक युद्ध में अच्छे घोड़े के स्थान पर घटिया घोड़े लाते थे, जो युद्ध में काफी नुकसान का सामना करना पड़ता था। मौर्य काल की राजकीय मुद्राओं में से एक था। आंसर है ऑप्शन बी पन। थल सेना दिवस भारत में किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन ए 15 जनवरी को। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट 2022-23 में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की किन योजनाओं को प्रारंभ करने की बात की? आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य और सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 2.0 को। विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या का कितना भाग विधानसभा से चुनकर आता है? आंसर है ऑप्शन बी एक बटे तीन भाग। पारिस्थितिकी टास्क फोर्स गठन कब किया गया? आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ बिरासी में। भारत में सबसे अधिक विदेशी मुद्रा किस पदार्थ के आयात पर व्यय की जाती है? आंसर है ऑप्शन सी पेट्रोलियम पदार्थ पर। हरविलासम की रचना किसने की थी?
आंसर है ऑप्शन बी श्रीनाथ ने। हरविलासम पुस्तक के लेखक तेलुगु विद्वान श्रीनाथ हैं। कोलेजन एक प्रकार का है। आंसर है ऑप्शन सी प्रोटीन। कोलेजन शरीर में पाया जाने वाला रेशेदार प्रोटीन है। नाथुला दर्रा भारत को इसके किस पड़ोसी देश से जोड़ता है? आंसर है ऑप्शन ए चीन से। नाथुला दर्रा भारत के सिक्किम राज्य और दक्षिण तिब्बत में चुम्बी घाटी को जोड़ता है। वर्तमान समय में भारत और चीन के बीच व्यापार इसी मार्ग से होता है। इसरो का नया चेयरमैन किसे बनाया गया है? आंसर है ऑप्शन सी एस सोमनाथ को। देश के किस राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र है? आंसर है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश में। हाल ही में किस देश ने एक इच्छा मृत्यु की मशीन सुसाइड पॉड को कानूनी मंजूरी दी है? आंसर है ऑप्शन सी स्विट्जरलैंड ने। एथिकल रिलीजन नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? आंसर है ऑप्शन डी महात्मा गांधी। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? आंसर है ऑप्शन बी लुसाने। ट्विटर के वर्तमान सीईओ कौन है? आंसर है ऑप्शन डी पराग अग्रवाल। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? आंसर है ऑप्शन डी संचालन समिति के अध्यक्ष यहाँ पर दिया गया है जवाहरलाल नेहरू, जो कि गलत है क्योंकि संचालन समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। बाकी के ऑप्शन सही है। संघ शक्ति समिति के जवाहरलाल नेहरू, प्रांतीय संविधान समिति का सरदार पटेल और प्रारूप समिति का बी आर आम्बेडकर। भोजन में मोनोसोडियम ग्लूटामेट यानी एमएसजी का उपयोग किया जाता है। आंसर है ऑप्शन बी स्वाद बढ़ाने में। मोनोसोडियम ग्लूटामेट का उपयोग खाने में स्वाद बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग मसाले की तरह होता है। इसका अत्यधिक उपयोग शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। संविधान के किस संशोधन के द्वारा केंद्रीय मंत्रियों की संख्या लोकसभा के कुल सदस्यों के 15% पर सीमित कर दी गई है?
आंसर है इसका ऑप्शन बी इक्यावनवे नाइन्टी वनवा संशोधन द्वारा। राणा सांगा ने निम्न युद्धों में से किसमें बाबर के विरुद्ध लड़ाई की थी? आंसर है ऑप्शन बी खानवा के युद्ध में। खानवा का युद्ध 1527 ईस्वी में हुआ था। खानवा का युद्ध जीतने के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में सबसे शीर्ष स्थान किस देश का रहा? आंसर है ऑप्शन ए सोमालिया का। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 के अनुसार सबसे ज़्यादा भूखमरी सोमालिया में है और भारत का स्थान पूछा जाए तो 101वां। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस वर्ष को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है? आंसर है ऑप्शन बी 2023 को। जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार होता है। आंसर है ऑप्शन सी अपरिवर्तित। यह वायु की गति मापने वाला यंत्र है। आंसर है ऑप्शन सी एनीमोमीटर। स्वतंत्र भारत की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? आंसर है ऑप्शन बी 1948 में। आज़ादी के बाद पहली औद्योगिक नीति की घोषणा 6 अप्रैल 1948 को तत्कालिक केंद्रीय उद्योग मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा की गई थी। इस नीति ने भारत में मिश्रित और नियंत्रित अर्थव्यवस्था के लिए एक आधार की स्थापना की। तो ये थे 50 क्वेश्चन का सेट। आपने स्कोर कितना किया कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।